पहली बार 75 साल के बाद भारत की राजधानी में स्कूल अच्छे बनने लगे, गरीबों को इलाज मिलने लगा, विजली 24 घंटे होने लगी, चौत अरफा एकदम विकास होने लगा, तरक्की को देखके पूरे देश के अंदर एक उमीद जागी। आज CBI ने समन दे के मुझे अपने दफ्तर बुलाया है, मैं अभी दफ्तर जा रहा हूं और जो भी सवाल जवाब वो करेंगे, उनके सब के सही जवाब देंगे, भारत एक महान देश है, 75 साल के बाद भारत में भारत की राजधानी में एक सरकार आई, दिल्ली में एक सरकार आई जिसने डेश में एक उम्मीद पैदा की, पहली बार 75 साल के बाद भारत की राजधानी में स्कूल अच्छे बनने लगे, बच्चों को अच्छी शिक्षा मिलने लगी, गरीबों को इलाज मिलने लगा, सडकें ठीक होने लगी, विजली 24 घंटे होने लगी, चौतरफा एकदम विकास होने लगा, जो कि पूरे देश में 75 साल में कहीं किसी पार्टी की सरकार में लोगों ने देखा नहीं था, दिल्ली की तरक्की को देखके पूरे देश के अंदर एक उम्मीद जागी की दिल्ली का विकास हो सकता है, तो बाकी भारत का भी विकास हो सकता है, पूरे देश के अंदर एक उम्मीद जागी कि भारत दुनिया का नंबर वन देश बन सकता है लेकिन कुछ राष्ट्र विरोधी ताकते हैं जो नहीं चाहती कि भारत की तरक्की हो 75 साल तक इन्हीं ताकतों ने भारत को पिछड़ा रखा कुछ राष्ट्र विरोधी ताकते हैं जो नहीं चाहती कि देश में स्कूल बने वो नहीं चाहती कि गरीबों के बच्चों को अच्छी शिक्षा मिले वो नहीं चाहती कि देश में अस्पिताल बने देश दुनिया का नंबर वन देश बने कि आज उन इसब राष्ट वset विरोधी ताकतों से मैं कहना चाहता हूँ कि अब भारत रुके गानी है लोग बहुत बेचैन हो चुके हैं भारत तरक्की करेगा भारत आगे बढ़ना चाता है देश तरक्की करना चाता है तुम हम भारतसु वालओं को भारत वासियों को जितना मर्जी परिशान कर लो लेकिन भारत रुकने वाला नहीं है तुम्हारे इन गीदड़-भखक्यों से भारत रुकने वाला नहीं है भारत तो आगे बढ़ेगा जैहन पहली बार 75 साल के बाद भारत की राजधानी में स्कूल अच्छे बनने लगे, गरीबों को इलाज मिलने लगा, विजली 24 घंटे होने लगी, चो तरफा एकदम विकास होने लगा, तरक्की को देखके पूरे देश के अंदर एक उम्मीद जागी